अस्सलाम वालेकुम, beauty tips with Star Genic और मैं हूँ खोला। आज हम आपके लिए दोबारा से एक बहुत ही ज़बरदस्त और effective plus cost effective remedy लेके आए हैं और वो क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, बहुत सारे लोगों ने हमें मैसेजेस किए हैं कि आप सिर्फ चेहरे और हाथों के बारे में ही क्यों जिक्र करती हैं, बाकी चीज़ें भी हमारे साथ शेयर किया करें। तो आज जो मैं रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी उसका लिंक भी हमारी पिछली वीडियो के साथ है, वो थी हमारी फेस टाइटनिंग वाले के लिहाज से। तो आज की जो रेमेडी है वो है फुल बॉडी लिफ्टिंग मास्क। अब होता ये है कि हम अपनी आम लाइफ में स्ट्रेस लेते हैं, जंक फूड बहुत यूज़ करते हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट जो लड़कियां स्पेशली एक अननेसेसरी, एक अनहेल्दी डाइटिंग शुरू कर देती हैं, उसकी वजह से आपकी स्किन ढलक जाती है, आपके कॉलेजन्स में कमी आ जाती है। तो उसके लिए एक बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी मैं आपको बताऊंगी। उसके लिए आप ट्रीटमेंट्स भी करवाते हैं बट वो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता क्योंकि आपको टाइम टू टाइम अपने आप को मेंटेन रखना पड़ता है, अपने ट्रीटमेंट्स करवाने पड़ते हैं। लेकिन जो हम आपको नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ जो टिप्स बताएंगे वो भी आप टाइम टू टाइम यूज़ करेंगे, लेकिन उसका असर भी बहुत अच्छा होगा। तो आज की रेमेडी क्या है वो मैं आपको बताती हूँ और स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि आज की रेमेडी के अंदर कौन से दो चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं। सिर्फ दो बहुत ही कॉस्ट इफ़ेक्टिव रेमेडी है और मैं सबसे पहले है कॉफ़ी और ये है हमारे पास अंडा। अब बनाने कितनी क्वांटिटी में है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम यूज़ करेंगे कॉफ़ी और एक बड़ा खाने का चम्मच हम ले लेंगे कॉफ़ी, ठीक है। अगर आपके पास बीन्स वाली है तो वो भी बहुत अच्छी है, लेकिन हम यूज़ करेंगे पाउडर की। उसके अलावा हम यूज़ करेंगे एक अंडा। बस सिर्फ ये दो इंग्रेडिएंट्स हैं और अब हम इनको करेंगे मिक्स अच्छी तरह। आपने कंटिन्यूसली इनको मिक्स करते रहना है। अगर आपको लगे कि ये ठीक मिक्स नहीं हो रही है तो या तो आप बीटर यूज़ कर लें, ठीक है, क्योंकि अभी तो ताकि जो ये अभी हम पेस्ट की तरह एक बनाएंगे इसको, ये ना टूटना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, क्योंकि जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो उस वक्त ये आपको थोड़ा सा एक मेसी हो जाएगा थोड़ा, ठीक है। तो अभी हम इसको कंटिन्यूसली हम इसको बीट करते रहेंगे।
अब ये देखिए मेरा जो पेस्ट है या मिक्सचर है वो बिल्कुल फ्लफ़ी सा और बिल्कुल टूट नहीं रहा, इतना अच्छा सा बन चुका है। ठीक है, अब हम करेंगे इसको अप्लाई। अच्छा, इस वक्त मैंने जैसे कि कहा था कि ये फुल बॉडी लिफ्टिंग मास्क होगा, तो इसके लिए भी मेरे पास अभी सिर्फ हाथ मेरे एक्सपोज्ड मेरा पार्ट है, तो उस पर मैं आपको अप्लाई करके बताऊंगी। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि जब आप इसको अप्लाई करेंगे तो मेक श्योर कि ये टूटेगा नहीं बिल्कुल। ये देखिए, ऐसा नहीं हो रहा कि कहीं से स्किन मेरी टूट रही है या ये पेस्ट। ठीक है, अब आपने लगाई है एक लेयर। अब उसके बाद क्या करना है, आपने इसको 1 सेकेंड या 2 मिनट तक रहने देना है। जब ये ड्राई होगा उसके बाद आप लगाएंगे दूसरी लेयर, फिर ड्राई करेंगे, फिर लगाएंगे तीसरी लेयर। मतलब आपने 3 से 4 मरतबा इसके ऊपर कोट्स या लेयर्स करनी है। ठीक है, जितना आप अप्लाई करेंगे उतना अच्छा इसके ऊपर रिजल्ट भी आएगा। तो इसको भी हम अप्लाई करके छोड़ देंगे। जी, तो मैंने अपने इस पूरे जो मास्क है उसको 3 दफ़ा अप्लाई करने के बाद वेट किया कि वो ड्राई हो जाए, फिर मैंने इसको ठंडे पानी से वॉश कर लिया। अभी अगर आप देख सकें तो मेरे दोनों हाथों में एक इंस्टेंट थोड़ा सा आपको एक शाइन भी नज़र आएगा, ग्लो भी नज़र आएगा। तो ये शाइन और ग्लो तो देगा, लेकिन जब आप इसको हफ्ते में 1-2 बार यूज़ करना स्टार्ट करेंगे तो आपको वाकई में फ़र्क दिखेगा। और यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब आप इसको इस्तेमाल करने के बाद पानी से धो लें तो उसके बाद आपने यूज़ करना है ऑयल। आपने इसको धोने के लिए ना कोई भी साबुन या फेस वॉश, बॉडी वॉश ये नहीं यूज़ करना। आपने सिर्फ सिंपल ठंडे पानी से धोना है। और धोने के बाद आप इसके ऊपर कोई भी फ्रेगरेंस वाला ऑयल यूज़ करते हैं, ठीक कर लेंगे आप इसके ऊपर, जैसे कि आप कैस्टर ऑयल यूज़ कर सकते हैं, आर्गन ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो आप उसके बाद अप्लाई करें और फिर आप देखिएगा कि आपको कितने अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। और जितनी भी हमारी रेमेडीज़ हैं ये ऑथेंटिक हैं और आप इनको बिल्कुल यूज़ करें और हमें अपना फीडबैक दीजिए और बताइए कि आपको इसके अलावा और कौन-कौन सी रेमेडीज़ चाहिए। Thank you.